अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में आपके लिए COGNIZANT की तरफ से मैपिंग प्रोसेस की एक एक्सेलेंट जॉब अपॉर्चुनिटी लेकर आया हूँ। प्रीवियस वीडियोस में बहुत ज़्यादा कैंडिडेट कह रहे थे सर मैपिंग प्रोसेस के लिए कोई जॉब लेकर आइए। इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूँ। पहले तो आप प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो पूरा ज़रूर देखिए। इस वीडियो में आपके साथ COGNIZANT का फॉर्म भी शेयर करूँगा, किस तरह फॉर्म फिल करना है ये भी डिस्कस करेंगे। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हो देन प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साइड वाले बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कीजिए ताकि आप कोई अपडेट मिस ना करें। COGNIZANT हायर कर रहे हैं फॉर मैपिंग प्रोसेस के लिए फॉर हैदराबाद लोकेशन। यहाँ पर ये बस हायर कर रहे हैं फ्रेशर्स। मैक्सिमम आपका एक्सपीरियंस 11 महीने या फिर उसके नीचे का होना चाहिए। लोकेशन इसका हैदराबाद। क्वालिफिकेशन की बात करें, यहाँ पर एनी ग्रेजुएट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, बट आपको कोई एक्टिव बैकलॉग नहीं होना चाहिए। बैचेस की बात करें 2019 से लेकर 21 पास आउट। यहाँ पर रोटेशनल शिफ्ट रहेंगे, अगर आप नाइट शिफ्ट में काम कर सकते हो फिर ये अपॉर्चुनिटी आपके लिए है। पोस्ट ग्रेजुएट यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते, ठीक है। यहाँ पर अप्लाई करने के लिए आपको गूगल मैप्स, गूगल मैपिंग की थोड़ी बहुत नॉलेज होनी चाहिए, मैप मेकर प्रोडक्ट, गूगल के प्रोडक्ट्स की आपको अच्छी खासी नॉलेज होनी चाहिए। यहाँ पर अप्लाई करने का लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। जब आप लिंक पे क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर क्लियरली मेंशन्ड है आपका एक्सपीरियंस 11 महीने या फिर उसके ऊपर का नहीं होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर आपको ये फॉर्म फिल करना है। फॉर्म फिल करने के बाद आपको COGNIZANT की तरफ से मेल या फिर टेक्स्ट मैसेज आएगा एमकैट असेसमेंट का। विद इन वन डे आपको ये क्लियर करना है एमकैट असेसमेंट। अगर आप एक दिन के बाद 24 आवर्स के बाद अगर आप क्लियर करने की कोशिश करोगे तो वो एक्सपायर हो जाएगा। ये वाला फॉर्म फिल करने के बाद आपका टेक्स्ट और आपका ईमेल आप चेक करते रहिए। फर्स्ट वाला ऑप्शन है कि आप बीपीओ एनवायरनमेंट में काम करने के लिए इंटरेस्टेड हो तो येस पे क्लिक कीजिए। क्या आप नाइट शिफ्ट में काम करने के लिए इंटरेस्टेड हो? येस, ठीक है। क्या आप हैदराबाद में रहते हो? येस, क्योंकि बस हैदराबाद के कैंडिडेट्स के लिए है। Name, full name as per your Aadhaar card, mobile number, जो करंट मोबाइल नंबर आप यूज़ करते हो वो वाला मोबाइल नंबर आप यहाँ पर मेंशन कीजिए। करंट ईमेल आईडी यहाँ पर मेंशन कीजिए, date of birth as per your Aadhaar card, current address, full address, ठीक है। आपका college name, your highest qualification, any graduate यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। Technical, non technical, under graduate यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते। परसुइंग ग्रेजुएट्स यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते। ईयर ऑफ पास आउट यहाँ पर आप लिख सकते हो। क्या आपको कोई बैकलॉग है? जॉब डिस्क्रिप्शन में क्लियरली मेंशन था कि अगर आपको बैकलॉग है तो आप यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते हो। यहाँ पर आपको मेंशन करना है जीरो। क्या आपके पास सारे सेमेस्टर मार्कशीट इन हैंड है? येस। क्या आपके पास प्रोविजनल सर्टिफिकेट इन हैंड है? येस। क्या आपके पास आधार कार्ड है? येस। आपके पास पैन कार्ड है? येस। क्या आपके पास वोटर आईडी और पासपोर्ट है? येस।
आपका ईयर ऑफ एक्सपीरियंस तो वहाँ पर क्लियरली मेंशन था, आपका एक्सपीरियंस जीरो से लेकर ग्यारह महीने के बीच होना चाहिए। तो आप फर्स्ट या फिर सेकंड ऑप्शन यहाँ पर आप चूज़ कर सकते हो। वैक्सीनेशन सेकंड डोज पर क्लिक कीजिए। अगर आपने फर्स्ट डोज लिया या फिर येट टू बी वैक्सीनेटेड तो आप यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते। रेडियो कम्युनिकेशन एक्सेलेंट या फिर गुड, मोस्टली एक्सेलेंट पे ही आप क्लिक कीजिए। नेक्स्ट पे क्लिक कर यहाँ पर आपके सामने सबमिट का बटन आएगा, आप सबमिट कर कर यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। बहुत बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है, आप खुद अप्लाई कीजिए and please do share with your friends. अगर आपको कुछ भी डाउट है रिलेटेड टू Cognizant, Cognizant में कितने राउंड्स ऑफ इंटरव्यू होते हैं, क्या क्वेश्चंस पूछते हैं, अप्लाई करने के बाद कितने दिन में रिस्पॉन्स आता है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और इस वीडियो के फर्स्ट comment में मैंने Cognizant का discussion group का लिंक दिया है। आप ग्रुप ज्वाइन कर कर अपने सारे डाउट क्लियर कर सकते हैं। आप खुद अप्लाई कीजिए and please do share with your friends and आप मुझे सपोर्ट भी कर सकते हो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर कर। अल्लाह हाफिज़।